भारत वीवित्ताओं से बना देश हैं असंतुलिष विकांस के हम शिकार रहे हैं मेरा पराया का करन हमारे देश के कुछ फिस्से उसके शिकार रहे अब हमें Regional Aspireations को संतुलिष विकांस को भल देना है और Regional Aspirements को लेकर के उस भावना को हमें सन्मान देते हुए जैसे हमारी भारत मा का कोई हमारा शरीर का कोई अंग अगर अविक्सित रहे तो हमारा शरीर विक्सित नहीं माना जाएगा हमारा शरीर का कोई अंग दुरूबल रहे तो हमारा शरीर स्वस्ता नहीं माना जाएगा वैसे ही मेरी भारत माता उसका कोई एक भूभाग भी समाज का कोई तपका भी अगर दुलबल रहे तो मेरी भारत माता समर्त है स्वस्ता ऐसा बैठ कर गम नहीं बैठ सकते और इसलिए रीजिनल एस्पिरेशन को हमने एड्रेस करने के आवस्ता है और इसलिए हम समाज का सर्वांगीर विकास हो सर्वपर्शी विकास हो वह भाग के हर खेत्र को उसकी अपनी तांकत को खिलने का आउसर मिले उद दिशा में आगे बढ़ना चाहते हैं मेरे प्यारे प्रिवार जनों भारत ऐस अगड़र आप देमोकरिसी है भारत मोडल अब डाइवरसिटी भी है भाशाय अनेक है बोलिया अनेक है परिजान अलेक है विवितता है बहुत है हमने उन सारे लोगों सारो को अदार पर आगे भढ़ना है मेरे प्यारे परिवार जनो बेश के जब मैं एक्ता की बात करता हूँ तब अगर गटना मनिपूर में होती है तो पीडा महराष्ट में होती है अगर बाड़ा साम में आती है तो बेचेन केरला हो जाता है दिनी इंद्थान के किसी भी हिस्से में कुछ भी हो हम एक अंगांगी भाव के अनुभूती करते है मेरे देश की बेटियों पर जुल्म नहो यह हमारा सामाज्यक विदाईत्व है यह हमारा पारिबारिक दाईत्व भी है और यह देश के नाते हम सब का दाईत्व है आज जब अफगानिस्तान से गुरु ग्रंद साब का स्वरुप को लाते हैं तो पुरा देश गवरोव के नुभूती करता है जब आज दुनिया के किसी देश में कोवीड के काल में मेरा कोई शिक भाई लंगर लगाता है भूकों को खिलाता है और दुनिया में वाहवाई होती है तो हिंदुस्तान का सीना चोड़ा हो जाता है मेरे प्यारे प्यरिवार जनो हमारे लिए जब नारी सम्मान की बात करते हैं मुझे अभी एक देश में दोरा कर रा तो वहाँ एक बहुत ही सीनियर मिनिस्टर उसने मुझे एक सवाल पूछा उसने कहा आपके हाँ बेटियां साइन्स और एंजिनिरिंग के विशों की पढ़ाई करती है क्या उसमें कहाँ आज मेरे देश में लड़कों से ज़्यादा बेटियां आज स्टेम भाग मेरी बेटियां ले रही है तो उनके लिए अचरत था यह सामर्त आज हमारे देश का देख रहा है कि मेरे प्यारे परिवार जनों आज दस करोर महिला आए विमेंट सेल्फ हेल्फ में गुरुड़ी जुड़ी हुई है और विमेंट सेल्फ के साथ आप गाॉं में जाएंगे तो आपको बैंक वाली दीजी मिलेगी आपको आंगन वाड़ी वाली दीजी मिलेगी आपको दवाई देने वाली दीजी मिलेगी और अब मेरा सपना है दो करोर लगपती दीजी बनाने का गाउं में दो करोर लगपती दीजाने और इसके लिए एक नया अभिकम बेजा Science और Technology हमारे गाओं के महलाओं का भी सामर्त देखता हूँ मैं और इसलिए हमें नई योजरा सोच रहे हैं कि हमारे Agriculture सेक्टर में Technology आए Agritech को बल मिले इसलिए Women Self-Help Group की बेहरों को हम ट्रेणिंग देंगे Drone चलाने की Drone Repairing की हम ट्रेणिंग देंगे और हजारों ऐसे Women Self-Help Group को बारत सरकार Drone देंगी ट्रेणिंग देंगी और हमारे Agriculture के काम में Drone की सेवाई उपलब्द हो इसके लिए हम सुरुवात करेंगे प्रारम हम 15,000 Women Self-Help Group के द्वारा ये Drone की उडान का हम आरम कर रहे हैं मुझे विश्वास है किसके कारण हमारे परिवार जनों का मेरे प्यारे परिवार जनों आज देश आदुनिक तागी तरब बढ़ रहा है हाईवे हो रेलवे हो एरवे हो आईवेज हो इनफरमेशन वेज वाटर वेज हो कोई खेत्र ऐसा नहीं है जिस खेत्र को आगे बढ़ाने की दिशा में आज देश काम न करता हो पिछले नव वर्ष में तत्रिय क्षेत्रों में हमने अजिवासिक खेत्र में हमारे पाड़ी क्षेत्र में विकास को बहुत बर्द दया है हमने पर्मत माला भारत माला एसी योजनाओं के द्वारा समाज के उस वर्ष को हमने बल दिया है हमने केस की पाइपलाइन से हमारे पुर्वी भारत को जोडने का काम किया है हमने अस्पतालों की संख्या बढ़ाई है हमने डॉक्टर की सीटे बढ़ाई है ताकि हमारे बच्चे डॉक्टर बंडे का सपना पुरा कर सके हमने मात्रू भाषा में पढ़ाने पर बल दिया है मात्रू भाषा में वो पढ़ाई कर सके उस दिशा में और मैं भारत की सुप्रिम कोड का भी धन्यवाद करता हूँ कि भारत की सुप्रिम कोड ने कहा है कि आप जो judgment देंगे उसका जो operative part होगा वो जो अदावत में आया है उसकी भाषा में उसको प्लब्द होगा बात्रू भाषा का महात्मय आज बढ़ रहा है मेरे प्यारे परिवार जनो आज तक हमारे देश के जो border village है हमने vibrant border village का एक कारकम शुरू किया है और vibrant border village अब तक इसके लिए कहा जाता था देश के आखरी गाउं हमने उस पूरी सोच को बदला है वो देश का आखरी गाउं नहीं है सीमा पर जो नजर आ रहा है वो मेरे देश का पहला गाउं है अगर सुरज उखता है पूरब में तो उस तरब के गाउं में पहली सुरग की किरनाती है अगर सुरज ढलता है तो इस तरब के गाउं में आखरी कीरन उसको अलाब मिलता है यह मेरे पहले गाउं है और मेजे खुशी है कि आज मेरे इस कारकम के विशेश महमान ये जो पहले गाउं है सीमावर्ती गाउं है उसके 600 प्रधान आज इस लाल किले की पाचीर के इस महत्वपूर कारकम का हिस्सा बनने के लिए आए पहली बार वो इतनी दूर तक आये हैं नए संकल्प और सामर्त के साथ जुड़ने के आया है मेरे प्यारे परिवार जनों हमने संतुलिद विकास के लिए एस्परेशनल डिस्टिक एस्परेशनल ड्रॉक की कलपना थी और आज उसके सुखत प्रणाम मिल रहे हैं आज राज्ये के जुपर नॉर्मल परामिटर्स है जो एस्परेशनल डिस्टिक कभी बहुत प अवश्या आगे बढ़ेंगे